टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो अनअकैडमी के माध्यम से unacademy plus आपको प्रोवाइड कर रहा है 300 घंटे से ज़्यादा के live lesson, live courses Malayalam में आपको मिलेंगे, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा आपको स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज का ऑन ऑल टॉपिक्स, सभी टॉपिक्स पर स्ट्रक्चर्ड कोर्स आपको मिलेगा। नए कोर्स पब्लिश होते हैं हर महीने। दोस्तों टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के सब्सक्रिप्शन प्लान्स देख लीजिएगा, एक हज़ार रुपये प्रति महीने वन मंथ के लिए रहेगा, सात सौ पचास रुपये प्रति महीने अगर आप लेते हैं छः महीने का प्लान, पाँच सौ रुपये प्रति महीने रहेगा अगर आप लेते हैं सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का प्लान जो कि ट्वेल्व मंथ का है, तो पाँच सौ रुपये पर महीने पड़ जाएगा आपके लिए। हमारा कोड आप यूज़ कर सकते हैं S H I V A M S H A R M A dot, ये कोड आप यूज़ करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया यहाँ पर ये प्लान है, जाके जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा। और दोस्तों कई सारे एजुकेटर्स जिनको काफ़ी लंबा एक्सपीरियंस और अनुभव अगर हम बात करें हैं तो वो यहाँ पर आपको पढ़ा रहे हैं। दीपक हिमांशु जी, तेजस्वराज जी, सौरभ पांडे जी, प्रतीक्षा आचार्य जी, मोहित शुक्ला जी आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रेन कर रहे हैं। तो टीचर बनने का सपना अब आपका पूरा होने से कोई रोक नहीं सकता है अगर आप unacademy plus पर लगातार अपनी तैयारी कर रहे हैं तो। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुसमयोजित व्यक्ति में होने वाले प्रमुख रोगों के बारे में, द्वंद्व, तनाव आदि इन रोगों के बारे में बात करेंगे। CTET 2019 के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक ये है। ये जो बर्ड्स हैं इनका बहुत ही बड़ा महत्व है। बाल विकास या अगर हम बात करें शिक्षा शास्त्र की जो, जो अध्ययन है इसमें इन टॉपिक से जनरली क्वेश्चंस बनते हैं, तो इस पर हम लोग बात करने वाले हैं। हमारे साथ बने रहिएगा और कंप्लीट वीडियो देखिएगा। हर परीक्षा के लिए इनके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी दी जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं कुसमयोजित व्यक्ति में होने वाले प्रमुख रोगों के बारे में। तो यह देखिएगा यहाँ पर कुसमयोजित व्यक्ति का क्या मतलब है। बेसिकली ये मतलब आपको जानना आवश्यक है। वह व्यक्ति जो समाज में अगर हम बात करें ऐसा व्यवहार करता है जो समाज स्वीकार नहीं करता है, अगर हम बात करें या कोई ऐसा व्यक्ति जो समाज में समायोजित नहीं हो पाता है, समायोजन नहीं कर पाया है, कर पाता है, उसको कुसमयोजित व्यक्ति कहते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें कि अगर आप क्लास में पढ़ा रहे हैं और कोई बच्चा जो है क्लास बंक कर जाता है या आपके पढ़ाने के दो तीन दिन बाद या आपके पीरियड में बेसिकली वो अनुपस्थित रहता है, तो इसका अर्थ ये भी हो सकता है कि वो आपकी क्लास में समायोजन नहीं कर पाया या आपके पढ़ा के पढ़ाने के तरीके से समायोजित नहीं हो पाया है। तो ये एक कुसमयोजन होता है। और कुसमयोजित व्यक्ति में होने वाले रोगों की अगर हम बात करें तो ये देख सकते हैं यहाँ पर कुंठा या भगनाशा जिसे फ्रस्ट्रेशन भी बोलते हैं, कुंठा से अभिप्राय दोस्तों यहाँ पर होता है किसी भी इच्छा या आवश्यकता की पूर्ति में आने वाली बाधा, यानी कि कोई भी इच्छा और कोई आवश्यकता अगर आपकी और उसकी पूर्ति में कोई बाधा उत्पन्न हो तो उससे अगर कोई संवेगात्मक तनाव अगर आपके अंदर उत्पन्न हो रहा है तो इसको हम लोग बोलेंगे कुंठा या भग्नाशा। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर होता है कुंठा व्यक्ति विशेष की उस स्थिति या अवस्था का घोतक है जिसमें उसके प्रयत्नों के ऊपर विफलता का बोलबाला होता है। यानी कि अगर आप प्रयत्न लगातार कर रहे हैं और ऊपर से विफलता मिल रही है तो कुंठा निश्चित रूप से आना स्वाभाविक ही हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर आगे बात करें तो इस अवस्था में व्यक्ति यह अच्छी तरह से अनुभव करता है कि महत्वपूर्ण आवश्यकता की पूर्ति में या किसी इच्छित लक्ष्य को प्राप्त करने में काफ़ी बड़ी अड़चन, कठिनाई या प्रतिरोध खड़ा हो रहा है जो उसके अपने सामर्थ्य से बाहर है। दोस्तों इस पर विभिन्न मनोवैज्ञानिकों ने अपने अपने मत दिए हैं। जेम्स ड्रेबर यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उन्होंने कहा है कि किसी प्राणी के लक्ष्य की प्राप्ति का मार्ग अवरुद्ध हो जाना ही कुंठा है। बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा। जेम्स ड्रेबर, उन्होंने कहा कि किसी प्राणी के लक्ष्य की प्राप्ति का मार्ग अवरुद्ध हो जाना ही कुंठा है। नेक्स्ट दोस्तों हम लोग यहाँ पर बात करेंगे द्वंद्व की। तो द्वंद्व भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर मैं अगर बात करूँ तो एक होता है अंतःद्वंद्व। तो अंतःद्वंद्व में एक ऐसी पीड़ादायक ये संवेगात्मक अवस्था है जो एक दूसरे को काटने वाली और विरोधी इच्छाओं से उत्पन्न तनाव के कारण अस्तित्व में आती है। यानी कि एक इच्छा आपको कह रही है इस दिशा में जाने की, दूसरी इच्छा आपको इस दिशा में जाने की कह रही है, तो इस बीच में जो तनाव उत्पन्न हो रहा है या द्वंद्व जो उत्पन्न हो रहा है तो वही द्वंद्व है। कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्ट है, ये विचारों का टकराव भी है, कॉन्फ्लिक्ट इसे बोल सकते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, अंतःद्वंद्व एक पीड़ादायक संवेगात्मक अवस्था, एक दूसरे को काटने वाली और विरोधी इच्छाओं से उत्पन्न होना, होने वाला जो तनाव है उसके कारण अस्तित्व में ये आती है। दोस्तों तनाव ही वह अवस्था होती है जो व्यक्ति विशेष में उपस्थित दो या दो से अधिक विरोधी इच्छाओं के फलस्वरूप प्रकाश में आती है। इसमें दोनों इच्छाओं को एक साथ पूरा करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। द्वंद्व की परिभाषाएं अलग अलग यहाँ पर दी हैं। क्रो और क्रो ने द्वंद्व या संघर्ष उस समय उत्पन्न होता है जब व्यक्ति को अपने वातावरण में ऐसी विरोधी शक्तियों का सामना करना पड़ता है जो उसके निजी हितों और इच्छाओं के विपरीत कार्य करती हैं। तो ये क्रो और क्रो ने कहा है कि द्वंद्व या संघर्ष उस समय उत्पन्न होता है जब व्यक्ति जो है अपने वातावरण में ऐसी विरोधी शक्तियों का सामना करना पड़ता है जो उसके निजी हितों और इच्छाओं के विपरीत कार्य करती हैं। तनाव से दोस्तों अगर हम बात करें तो तनाव के बारे में गेट्स ने कहा है यहाँ पर कि तनाव संतुलन की स्थिति है या उत्तेजक स्थिति के निराकरण हेतु प्राणी को तत्पर करती है। दोस्तों यहाँ पर अगर आगे बात करें तो सभी परिभाषाएं अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर जो परिभाषा दी है तनाव की, तो उन्होंने गेट्स ने ये दी है, स्पेशली अलग अलग मनोवैज्ञानिक अपनी अपनी परिभाषाएं देते हैं। तो इन्होंने जो कहा है, उन्होंने कहा है कि तनाव संतुलन की स्थिति है, यानी कि संतुलन की स्थिति पैदा करने के लिए प्रयास किया जाता है, उत्तेजक स्थिति के निराकरण हेतु प्राणी को तत्पर करती है। तो ऊपर परिभाषाओं से स्पष्ट निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि व्यक्ति की आवश्यकताओं या इच्छाओं की पूर्ति ना होने या बाधा उपस्थित होने पर उसमें त्विन जो तनाव द्वंद्व उत्पन्न हो जाता है। यह दशा अत्यंत कष्टदायक होती है।
और दोस्तों ये सभी जो समस्याएं हैं इनके निराकरण भी पॉसिबल है, ऐसा नहीं है कि इनका निराकरण पॉसिबल नहीं है। तो उनको बोलते हैं रच, रचना रक्षात्मक युक्तियाँ। जब तनावपूर्ण चिंता स्थिति का जो है प्रत्यक्ष समाधान नहीं हो पाता है तो व्यक्ति विभिन्न अप्रत्यक्ष सुरक्षात्मक तरीके अपनाता है और और तो व्यक्ति जो है अप्रत्यक्ष सुरक्षात्मक तरीके अपनाता है और जिन्हें रक्षा युक्तियाँ या मनोरचनाएं कहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम आगे बात करें तो ये रक्षात्मक युक्तियाँ और मनोरचनाएं बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तनावपूर्ण चिंता स्थिति जो है ये हमेशा अगर हम बात करें तो होती है और इनके बारे में जो भी रचनात्मक युक्तियां हैं उनके बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे। इस वीडियो में जो मुख्य परिभाषाएं हैं ये याद रखिएगा, अलग अलग मनोवैज्ञानिकों की परिभाषाएं और इस टॉपिक पर जितनी मनोवैज्ञानिकों की परिभाषाएं हैं वो अगर आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं तो कमेंट जरूर कर दीजिएगा। इस वीडियो को और सार्थक बनाने का प्रयास करें कमेंट करके। इस वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.